नमस्कार, मैं असगर अली। अभी हम नेशनल हाईवे नंबर 11 पे है और आप देख सकते हैं इंटरसेप्टर वाहन सड़कों पे तेज गति से वाहन चलाते हुए मिलते हैं, उन पर कार्रवाई की जाती है। आप नेशनल हाईवे 11 से गुजरते हैं तो ये इंटरसेप्टर वाहन में अक्सर जो पुलिस के जवान है तैनात आपको ज़रूर मिलेंगे। इस कड़ी गर्मी में भी, कड़ी धूप में भी आप देख सकते हैं कि वो लगातार यहाँ पे जो आमजन की सुरक्षा के लिए सदैव यहाँ पे तत्पर है और हमेशा लोगों को ये जागरूक करते रहते हैं, प्रेरित करते हैं कि आप हमेशा निर्धारित जो गति सीमा है उसमें ही गाड़ी चलाएं। कि जब पुलिस की गाड़ी दिखाई देती है तो वो एकदम स्लो स्पीड कर लेते हैं और पुलिस के साथ कई बार बहस करने लग जाते हैं कि हमारी जो गाड़ी है वो तेज़ नहीं थी, लेकिन यहाँ पे जो स्पीड मशीन है उसमें उनकी जो गति सीमा है वो कैद हो जाती है। तो यहाँ पे इंटरसेप्टर वाहन के जो इंचार्ज है यहाँ पे नेशनल हाईवे ग्यारह पे जो तैनात है गाड़ी, उसके एएसआई रामकेश जी सहित उनकी जो पूरी टीम है वो वो यहाँ पे लगी हुई है। तो आप देख सकते हैं पुलिस के जवान कड़ी धूप में भी यहाँ पे तैनात है नेशनल हाईवे 11 पे। यहाँ पे आप देख सकते हैं जो स्पीड की मशीन है इसके द्वारा यहाँ से एक से दो किलोमीटर दूर से भी जो वाहन की गति समय है वो पकड़ में आ जाती है। और यहाँ पे अशोक जी है वो आप देख सकते हैं लगातार इस मशीन को मेंटेन करते हुए इस कड़ी धूप में भी, और जो वाहन तेज़ गति से आ रहे हैं उनको यहाँ पे उनकी गति सीमा वो यहाँ पे पकड़ में लेते हैं। तो यहाँ पे मतलब कितनी दूरी तक आप इनकी जो गति सीमा है वो पकड़ लेते हैं जो तेज़ गति से आते?
दो किलोमीटर तक पकड़ लेते हैं। सीधी रोड हो ना तो दो किलोमीटर प्रॉपर आ जाती है स्पीड।
और कई बार गर्मी या बारिश या बरसात में भी दिक्कत आती है कि स्पीड पकड़ने में?
बरसात में तो नहीं आती, लेकिन जब आंधी चलती है ना उसमें नहीं आती स्पीड, कम आती है बहुत, उसमें कैच नहीं करता, क्लियरिटी नहीं
एक साथ जैसे तीन गाड़ियाँ या चार गाड़ियाँ आ रही है तो एक साथ सबको पकड़ लेते हो या अलग अलग?
नहीं, एक साथ तीनों क्या जाती है, ये एरो होता है इसमें, ये एरो है तो एरो जिस गाड़ी पे अपन लेते हैं ना तो उस गाड़ी की स्पीड आती है, शो कर देता है। तो तीन गाड़ी आ रही है तो तीनों के ऊपर मैं लूँगा तो तीनों गाड़ियों की शो कर देगा। और फिर यहाँ पर आएंगे, कंटिन्यू रिकॉर्डिंग रहती है और यहाँ आने के बाद में उनको दिखा दी जाती है रिकॉर्डिंग, नहीं मानते उनको वीडियो दिखाया जाता है, फिर उससे उनको प्रूव हो जाता है।
तो बहुत से जो दर्शक हैं उनके मन में इस तरह के जहन में विचार आते हैं कि वो किस तरह से चेक करते हैं, थोड़ा हम नज़दीक से बताएंगे, हम नज़दीक से बताएंगे आपको कि किस तरह से ये जो स्पीड पकड़ते हैं।
ये गाड़ी है, इसके ऊपर ये एरो मैं यहाँ लूँगा, यहाँ स्पीड शो करेगा। जब मैं प्ले, अब इसका वीडियो बना हुआ है, वो गाड़ी खड़ी है यहाँ पर, ये स्पीड में 96 पे आ रही है। अब प्ले कराऊंगा मैं इसके बाद में। इसकी 716 मीटर दूर थी, 716 मीटर दूर दूरी पे ये 96 की स्पीड से चल रहा है, 95 96 वीडियो इसकी बिल्कुल बन बन रही है ये। अब ये आने के बाद में इसके नंबर ले लूँगा मैं और फिर इनको दिखा देंगे, दिखाने के बाद में फिर चालू वो चल रही है। अब कम कर ली इसने गाड़ी देख के, और ये अब स्पीड का डाउन कर ली इसने, धीरे कर ली इसने।
पुलिस की गाड़ी देख के धीरे कर ली,
अब तो ये आके स्पीड भी देखेगा कि मेरे तो इतनी थी, ये भी कहेगा, लेकिन वीडियो देखने के बाद में ये प्रूफ हो जाएगा। फिर ये नंबर है, नंबर है, इनको दिखा देते हैं, पूरी वीडियो दिखाते हैं, फिर ये मान लेते हैं।
किस तरह से हमने आपको बताया कि स्पीड को चेक किस कैसे किया जाए, क्योंकि बहुत से वाहन चालक जब पकड़े जाते हैं तो बहाने बनाते हैं कि हमारी स्पीड तो इतनी थी नहीं। तो यहाँ पे इंचार्ज है रामकेश जी, तो सर बताइए यहाँ पे किस तरह का ये अभियान चल रहा है, क्या ये इस कड़ी धूप में भी लगातार चलता रहेगा?
ये अभियान कंटिन्यू श्रीमान महानिदेशक महोदय, अतिरिक्त पुलिस महानिदेशक महोदय, यातायात राजस्थान पुलिस मुख्यालय जयपुर के निर्देशन में, श्रीमान आईजी साहब बीकानेर रेंज के निर्देशन में एवं श्रीमान पुलिस अधीक्षक महोदय बीकानेर एवं यातायात निरीक्षक श्रीमान श्री रमेश सरोटा जी के निर्देशन में हम ये लगातार कार्रवाई कर रहे हैं। जो भी वाहन है जो ओवर गति में चल रहे हैं या फिर कोई जो एम वी एक्ट का उल्लंघन कर रहे हैं तो उनको हम रोक करके उनका चालान बना रहे हैं। निर्धारित गति से चलने वाले वाहनों के खिलाफ ज़्यादा से ज़्यादा कार्रवाई की जा रही है ताकि सड़क दुर्घटनाओं में अंकुश लगाया जा सके। और बार बार पुलिस अधिकारियों का यही, उच्च अधिकारियों का यही निर्देशान, निर्देश मिलता है कि कम से कम सड़क दुर्घटना हो और लोग अपने घर तक मतलब सही ढंग से और सुरक्षित तरीके से पहुंचें।
स्पीड स्पीड की क्या सीमा रहती है भाई, कम से कम और ज़्यादा से ज़्यादा कितनी ज़्यादा हो तब चालान कटता है?
स्पीड लिमिट के लिए श्रीमान जिला कलेक्टर महोदय ने एक निर्देश जारी किए गए थे, जिसमें उन्होंने आदेश प्रसारित किए गए थे कि इतनी गति सीमा निर्धारित रहेगी। तो उसमें अलग अलग व्हीकल्स के लिए अलग अलग गति सीमा निर्धारित की गई है। जैसे मोटरसाइकिल है तो मोटरसाइकिल का साठ निर्धारित की गई है, फोर व्हीलर है तो फोर व्हीलर हल्के यान के लिए अस्सी गति सीमा निर्धारित की गई है, और ट्रक और बस है तो इनके लिए बस के लिए सत्तर है, ट्रक के लिए साठ है। तो इनकी स्पीड जिला कलेक्टर महोदय के द्वारा इनकी वो निर्धारित की जाती है, उसके तहत ही हम इनका चालान करते हैं। कम से कम स्पीड निर्धारित इनकी साठ अस्सी ये निर्धारित की गई है। इसके उपरोक्त ऊपर में जो भी स्पीड में आएगा उनका हम चालान बना करके भेजते हैं।
और इसमें सर चालान भी सबके अलग अलग होते हैं क्या, छोटे वाहनों के या बड़े वाहनों के अलग अलग होते हैं या सेम ही होते हैं स्पीड के?
इसमें दो कैटेगरी के चालान बनाए जाते हैं। जैसे मध्यम श्रेणी और बाहर वाहन का जो व्हीकल है उसका दो हज़ार रुपये का तेज़ गति का चालान है। साथ में इनका लाइसेंस सस्पेंड के लिए भी आदेश प्रसारित हैं। तो जो लाइसेंस सस्पेंड नहीं कराता है तो उसका ज़्यादा चार्ज हो जाता है, और जो हल्के वाहन है जो नॉन पैसेंजर की श्रेणी में आते हैं उसका एक हज़ार रुपये का ही तेज़ गति का निर्धारित जुर्माना है।
और सर जब पकड़े जाते हैं तो जुर्माने से बचने के लिए बहाने भी बनाते होंगे बहुत सारे वाहन चालक।
हाँ बिल्कुल, जैसे कोई गाड़ी आ रही है स्पीड में आती है तो उसको स्पीड में ये कैमरा सही अगर रास्ता है, सही रोड है, बिल्कुल क्लियरिटी है तो दो किलोमीटर तक कैच कर लेता है। दो किलोमीटर पर जब वो स्पीड में आती है गाड़ी तो उसको कैच कर लेता है। उसके बाद में जैसे ड्राइवर होता है गाड़ी का तो उसको गाड़ी दिखती है तो अपनी गाड़ी को निर्धारित गति से कम कर लेता है। तो वो कहता है कि मैं तो निर्धारित गति से कम आ रहा था, लेकिन स्पीडोमीटर का जो कैमरा है वो पहले से ही उसको कैच करके उसकी रिकॉर्डिंग कर लेता है और उसको बाद में ये हम रिकॉर्डिंग दिखाते हैं ताकि वो उसके समझ में आ जाए कि मैं मैं पहले गलत स्पीड से चल रहा था और स्पीड में चल रहा था।
और वाहन चालकों से क्या निवेदन करना चाहेंगे या जो युवा है उनके माँ बाप को क्या संदेश देना चाहेंगे जो नियमों की पालना नहीं कर रहे हैं?
हम तो सभी को यही संदेश देना चाहते हैं कि अपने घर पर सुरक्षित पहुँचने के लिए निर्धारित गति एवं एमवी एक्ट की जो पालना सुनिश्चित करें ताकि अपने परिवारजन से दोबारा मिलने के लिए या अपने घर पर सुरक्षित पहुँचने के लिए वो इस तरह से सही रहें।
तो आप देख सकते हैं ये इंटरसेप्टर वाहन है, ये लगातार यहाँ पे तैनात है। इनके जो इंचार्ज है रामकेश जी, और इन्होंने भी सभी से यही आह्वान किया, अपील की है कि यातायात नियमों का पालन करें अगर आप सुरक्षित रहना चाहते हैं। आप देख सकते हैं जो पुलिस के जवान हैं वो इस कड़ी धूप में भी डटे हुए नेशनल हाईवे पे, और आप देख सकते हैं मई महीना चल रहा है, इसमें गर्मी कितनी पड़ती है आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। लोग जहां घरों से बाहर निकलना पसंद नहीं करते हैं वहाँ पे ये कड़ी धूप में हमारे लिए यहाँ पे मुस्तैद है। तो हमारा चैनल भी आप सभी से यही निवेदन करता है कि आप यातायात नियमों का पूरी तरह से पालन करें, वाहन चलाते समय जितने भी नियम हैं उनका पालन करें और वाहन की जो स्पीड है वो निर्धारित गति सीमा में ही चलाएं ताकि आप भी सुरक्षित रहें और सामने वाला भी सुरक्षित रहें। और ये गाड़ी लगातार यहाँ पे तैनात है और जो दूसरे वाहन चालक जो भाई वीडियो देख रहे हैं वो भी, उनसे भी मैं ये कहना चाहता हूँ कि आप भी अगर जुर्माना चालान से बचना चाहते हैं तो यहाँ पे नेशनल हाईवे नंबर पे जो निर्धारित गति समय है उस पर ही गाड़ी चलाएं, अन्यथा आपका चालान कट सकता है। और इनका ये अभियान लगातार जारी है और जारी रहेगा। धन्यवाद।